नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं Parul Tyagi. T E T paper leak परीक्षा रद्द। जी हां, uttar pradesh में आज होने वाली यूपी टीईटी की परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। खबरों की माने तो पेपर लीक होने के चलते एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया है। आपको बता दें कि एग्जाम दो पालियों में आयोजित होना था और इस परीक्षा में करीब इक्कीस लाख से ज्यादा परीक्षार्थी भी शामिल होने वाले थे। बताया जा रहा है कि अब एक महीने के बाद ये परीक्षा नए सिरे से फिर से आयोजित की जाएगी। फिलहाल इस मामले में कई लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है और ऐसे में जानकारी के मुताबिक सॉल्वर गैंग से जुड़े कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है। वहीं एस टी एफ इस पूरे मामले की जांच में जुट गई है। साथ ही बताया जा रहा है कि WhatsApp पर यह पेपर लीक किया गया था। पुलिस के मुताबिक गाजियाबाद, BULANDSHER, मथुरा में WhatsApp ग्रुप पर एग्जाम का पेपर वायरल हुआ, जिसके बाद परीक्षा को रद्द करना पड़ गया। वहीं अब ये एग्जाम एक महीने के बाद फिर से होगा। हालांकि एप्लीकेंट्स को इसके लिए फीस भी दोबारा जो है वो नहीं देनी पड़ेगी, तमाम चीजें कही जा रही है। और इसलिए आज आपको बता दें कि यूपी में ये परीक्षा रद्द हुई है। यूपी के कई जिलों में स्थिति जो है वो खराब नजर आ रही है, क्योंकि परीक्षार्थी जो अभ्यर्थी हैं उनका आक्रोश भी देखने के लिए जगह जगह पर मिल रहा है। और इसीलिए अभी पूरे आधे घंटे में हम इसी पर चर्चा करेंगे, कहां पर क्या हो रहा है ये जानकारी आपको बताएंगे। तमाम रिपोर्टर्स भी अब से कुछ ही देर बाद मेरे साथ जुड़ेंगे, जो अपने अपने जिले की जानकारी देंगे कि उनके वहां पर क्या हालात हैं, क्या नहीं है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस पूरे मामले में जांच तो शुरू हो गई है और अब तक तेईस लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है, लेकिन जो अभ्यर्थी थे उनमें काफी गुस्सा देखने के लिए मिल रहा है। और अब जो है इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष भी सरकार को घेरने के लिए पूरी तरह से तैयार नजर आ रहा है। तमाम ट्वीट्स लगातार किए जा रहे हैं। uttar pradesh के यूपी में टेट पेपर लीक होने के बाद BULANDSHER में भी एग्जाम रद्द कर दिया गया है। डी एम ने बताया कि शासन के आदेश पर एग्जाम रद्द कर दिया गया है। वहीं एक महीने के बाद दोबारा से एग्जाम की डेट आने पर एग्जाम कराया जाएगा। साथ ही दोबारा से एग्जाम कराने के लिए किसी भी परीक्षार्थी से किसी भी तरह की कोई फीस नहीं ली जाएगी। वहीं परीक्षार्थियों ने बताया कि आज यूपी टेट का पहला पेपर बेहद आसान था और उनको उम्मीद थी कि वो एक बार यूपी टेट का एग्जाम पास कर जाएंगे।
हाँ, ये पूरे शासन के निर्देश पर अभी स्थगित कर दी गई है परीक्षा टी ई टी की, एक महीने बाद कराई जाएगी और किसी भी परीक्षार्थी को दोबारा फीस नहीं देनी पड़ेगी। इन्हीं फार्मों के आधार पर उनकी पूरा परीक्षा एक महीने बाद कराई जाएगी।
सर, वर्तमान BULANDSHER में भी एग्जाम चल रहा है या यहाँ भी रद्द कर दिया गया है?
यहाँ भी सूचना प्राप्त हुई है, हम अपने केंद्रों पर सबको बता रहे हैं कि वो बच्चों को बता दें पीसफुली तरीके से कि परीक्षा स्थगित हो गई है।
यूपी टेट दे रहा था, प्राइमरी का था फर्स्ट शिफ्ट में, और राजकीय इंटर कॉलेज BULANDSHER में सेंटर था, जो कि पेपर वो काफ़ी सरल था आज का।
तो क्या रहा, क्या एग्जाम रद्द हो गया, क्या हो गया?
हाँ, अभी जिलाधिकारी महोदय जी से सूचना मिली है कि आज का एग्जाम जो है दोनों पालियों का रद्द किया जाता है।
हम्म।
वहीं HARDOI जिले में भी पच्चीस केंद्रों पर आज टीईटी की परीक्षा होनी थी, लेकिन कुछ समय के बाद ही तमाम परीक्षा केंद्रों पर प्रश्न पत्र जमा कर परीक्षार्थियों को वापस कर दिया गया। वहीं एग्जाम निरस्त हो जाने की वजह से तमाम उन उन अभ्यर्थियों को झटका लगा है जिन्होंने पिछले कई महीनों से मेहनत कर कर इस पेपर की तैयारी की थी। वहीं परीक्षा रद्द होने की जानकारी मिलते ही अभ्यर्थियों को मायूस होकर अपने घर वापस लौटना पड़ा। ये तस्वीरें भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से परीक्षा रद्द होने के बाद अभ्यर्थी जो है अपने अपने घर की ओर वापस लौट रहे हैं।
कुमार है, मैं मतलब माधोगंज ब्लॉक से आया था यहाँ पे पेपर देने। इसमें पात्रता परीक्षा यूपी टेट का, और आज मेरा मतलब लखनऊ में एस आई का भी पेपर लगा था अट्ठाईस को मॉर्निंग में नौ से ग्यारह वाली शिफ्ट में। तो यहाँ पे आया था, यहाँ भी पेपर मेरा मतलब आउट हो गया, इस वजह से रद्द कर दिया गया, और वहाँ भी आउट हो गया। अब हमारे पास तो कोई ऑप्शन बचता दिखाई नहीं दे रहा। तो हम यही चाहेंगे कि सरकार से कि इसके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाए, या तो एस आई का हमको मौका दिया जाए कि पेपर दोबारा दिलाने का।
तो आज एस आई का भी पेपर था आपका, वो क्यों नहीं देने गए आप?
जी आज एस आई का वो भी नहीं देने, क्योंकि टी टी सी की, की थी तो इसको ज़्यादा प्रिपेयर किया।
यहाँ HARDOI में uttar pradesh शिक्षक पात्रता परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का पेपर था। हम लोग यहाँ HARDOI से ही अपने सब सभी का पेपर हर डिस्ट्रिक्ट में ही रखा गया था, तो हम लोग यहाँ शाहबाद से पेपर देने आए हुए थे। और यहाँ पेपर जैसे ही हम लोगों ने शुरू किया, एक सेक्शन के एक सेक्शन के थर्टी क्वेश्चन अटैम्प्ट भी कर लिए थे और दूसरे हिंदी के भी क्वेश्चन कर लिए थे और ट्वेंटी बबल्स भी भर लिए थे। उसके बाद में हम लोगों को अचानक से पता चला, अनाउंसमेंट होने लगा कि पेपर कैंसिल हो गया है। तो हम लोगों को बड़ा ही शॉकिंग और बड़ा ही आश्चर्यचकित लगा कि ऐसे कैसे हो सकता है कि पेपर इतनी जल्दी कैसे आउट हो सकता है।
तो ऐसे में आपको बता दें कि आज यूपी में टीईटी की परीक्षा होनी थी और इक्कीस लाख से ज्यादा अभ्यर्थी इस परीक्षा में आज हिस्सा लेने वाले थे, लेकिन परीक्षा शुरू होने से पहले ही इसको रद्द कर दिया गया और इसीलिए यूपी के तमाम जिलों में आक्रोश अभ्यर्थियों में देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि मायूस होकर उन्हें अपने अपने घर वापस लौटना पड़ा। और बीते कई महीनों से अभ्यर्थी जो है वो लगातार परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे थे, लेकिन एंड मोमेंट पे जिस तरह से परीक्षा को रद्द कर दिया गया, काफी आक्रोश देखने के मिल रहा है। इसीलिए तमाम जगह से तस्वीरें भी लगातार सामने आ रही हैं। आपको दिखा रहे हैं कि BULANDSHER की तस्वीर है, एटा की, SHAMLI, HARDOI, मथुरा की, ये पांच तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। SHAMLI में हालांकि तीन लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। वहीं BULANDSHER की तस्वीर देख सकते हैं आप, परीक्षा केंद्र की ये तस्वीर है एटा में भी और HARDOI में किस तरह से अभ्यर्थियों को एग्जाम रद्द होने के बाद मायूस होकर अपने घर लौटना पड़ा, ये भी देखा जा सकता है। साथ ही मथुरा में भी इसी तरह की कुछ तस्वीर देखने के लिए मिल रही है। यानी कि आज जो है कहीं ना कहीं बड़ी चूक तो हुई है, लेकिन उन अभ्यर्थियों के लिए ये बहुत बड़ा झटका है जो पिछले काफी समय से इस पेपर के लिए तैयारी कर रहे थे, अपने भविष्य को आगे अच्छा बनाने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन हालांकि आपको बता दें कि भले ही बेसिक शिक्षा मंत्री की तरफ से ये कहा गया हो, ये जानकारी दी गई हो कि एक महीने बाद पेपर को दोबारा से करा दिया जाएगा, लेकिन कब इसकी तारीख आएगी, कब ये पेपर कराया जाएगा, क्या कुछ इंतजाम होंगे, इसमें अभी भी समय लग सकता है और इसीलिए आक्रोश जो है अभ्यर्थियों में देखने के लिए मिल रहा है। साफ तौर पर आपको ये भी बता दें कि अभ्यर्थी जो है काफी नाराज हैं और सरकार पर ही आरोप वो लगा रहे हैं। उनका कहना है कि सरकार की मिली भगत की वजह से ये पेपर लीक हुआ है और ये भी जानकारी मिल रही है कि पेपर लीक कल रात को ही हो चुका था। Whatsapp पर इस पेपर के कई पन्ने लीक हुए थे, जिसमें सही जवाब क्या है उस पर टिक लगाकर पेपर सामने आया था। Whatsapp पे जब ये लीक हुआ उसके बाद जांच बिठाई गई और वह सही पेपर भी निकला जो आज होने वाला था, लेकिन उसके बाद परीक्षा को रद्द भी कर दिया गया, जिसके बाद आज पूरे uttar pradesh से इसी तरह की कुछ तस्वीरें देखने के लिए मिल रही हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि विपक्ष को एक और मौका मिल गया है सरकार को घेरने का और इसीलिए लगातार विपक्ष जो है ट्वीट पे ट्वीट किए जा रहा है और लगातार योगी सरकार को घेरता नजर आ रहा है। चाहे अखिलेश यादव की बात कर लीजिए, उन्होंने भी ट्वीट किया है, प्रियंका यादव प्रियंका गांधी ने भी ट्वीट किया है। साथ ही आपको ये बता दें, आम आदमी पार्टी से राज्यसभा सांसद संजय सिंह का भी ट्वीट सामने आया है। तो तमाम विपक्षी पार्टियां अब सरकार को घेरती नजर आ रही है, क्योंकि हैरान करने वाली बात यह है कि परीक्षा जो है लगातार ये कहा जा रहा था कि लाइव सी सी टी वी सर्विलांस की व्यवस्था में कराई जाएगी, उसके बाद भी इतनी बड़ी चूक आखिर हो कैसे गई और इसीलिए बार बार तमाम सवाल खड़े हो रहे हैं कि पेपर लीक का आखिर मास्टरमाइंड कौन है, क्योंकि अभी तक आपको बता दें कि तेईस लोगों की गिरफ्तारी तो हो चुकी है, लेकिन ये जानकारी अभी तक नहीं मिल पाई है, नहीं निकल के आई है कि अब तक इसका मुख्य आरोपी कौन है, किस तरह से ये पेपर लीक किया गया था। तो आपको बता दें ये ट्वीट लगातार किए गए हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने योगी ने भ्रष्टाचार लोगों को बचाया है, ये उन्होंने लिखा है। संजय सिंह ने भी ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा यूपी का सी एम जिन्ना का पेपर हल करने में बिजी है। वहीं अखिलेश यादव का ट्वीट भी हम दिखा रहे हैं कि uttar pradesh में शैक्षिक भ्रष्टाचार जो है वो अपने चरम पर है। साथ ही उन्होंने कहा कि पेपर लीक होना बीजेपी सरकार में आम बात है। और अगर कांग्रेस की बात कर ली जाए तो कांग्रेस ने तो एक पूरा का पूरा चिट्ठा ही जारी कर दिया है कि अब तक कितने पेपर लीक हुए हैं दो हज़ार सत्रह के बाद से। तो ऐसे में एक और मौका पूरी तरह से विपक्ष को मिल चुका है। अखिलेश यादव कह रहे हैं कि uttar pradesh में शैक्षिक भ्रष्टाचार अपने चरम पर है। प्रियंका गांधी भी लगातार ट्वीट करती हुई नजर आई। वहीं सरबजीत सिंह का भी ट्वीट हम लगातार आपको दिखा रहे हैं और इसीलिए तमाम सवाल भी यहां पर खड़े हो रहे हैं।
तो ऐसे में आपको बता दें कि पूरे यूपी में अभ्यर्थियों में आक्रोश तो देखने के लिए मिल ही रहा है, साथ ही साथ लेकिन बेसिक शिक्षा मंत्री की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि अगले महीने।